तो hellos guys कैसे हैं आप सब्लोग देभूमिस्किल इंडिया सेंटर में आपका बहुत-बहुत स्वागत है तो आज का जो थमनेल आप देखके समच चुके होंगे कि टॉपिक आज क्या है आज का जो थमनेल है वह देखके आप समच चुके होंगे आज हम जो हमारा मेरा जो वॉस के लिए हम लोग जो टैंक की यूज करते हैं मैं उसका रिव्यू दिखाऊंगा आपको पूरा और उसमें कुछ एक नया एक्सपेरिमेंट हमने किया है अभी तक हम शैंपू यूज करते थे और अब हम इसमें करेंगे सर्फ यूज करेंगे दस रुपे वाला तो देखेंगे बने वाला हूं जो मेरा टैंक है यह मैंने कहां से लिया था अभी क्या है क्या-क्या चेंज़ेंड हो चुके हैं आप आप बना रहेगा पूरा आपको एकदम बताने वाला हूं और आपके जो भी कोशन होंगे प्लीज आप मुझे वह्टसब में पूच लीज़ीगा आप म तो यह देखेगा जितने भी अंदर का हमारा बच्चावाश शैंपू होगा और जो भी खच्रा होगा अंदर का वह निकल जाएगा तो ख़र नहीं बोलते हैं जो अंदर का रस्ट होता है वह निकलता है थोड़ा सा कालापन आएगा शैंपू के साथ तो हम पानी डाल के लिटर शैंपू डालते हैं और उससे बहुत अच्छा फॉर्म आता है और इसको में पिसले एक साल से यूज कर रहा हूं ठीक है और यह जो टैंक है यह भी मैंने खानबाई से लिया था मुंबाई से तो यह देखेगा कुछ इस तरीके से हमारा यह टैंक खाली हो गया है अ है एक d przy 10 रुपे वाला जो जो सर्फ होता है यह लिया वा है बस एक 10 रुपे वाले सपकी सपसे ही करेंगे और मैं इसको पूरा पइक को डाल लेता हूं और इसको मिक्स कर लूगा मगमे ठीक है और उसके बाद इसको हम टैंक में दाल लेंगे और टैंक पो हमने होस्ली अच्छे से ज्यादा टाइम नहीं लेना है दो मिनिट में हो जाता है मिक्स अब हम इसमें इसको डाल देंगे मग से और पचास लिटर के लिए एक दस रुपे वाला जो पैकिट अब बहुत काफी होता है इनफ होता है तो अगर आपको यह टैंक लेना हो तो आप मैं आपको दिस्प्ले में और लेडी नंबर चल रहा है और मैं मुंबई का जो डिस्क्रेप्शन बॉक्स है उनमें मुंबई वालू का कॉंटेक नंबर भी दाल दूँगा आप वहां से पर्चेस कर सकते हैं और यह कोई गाइस पेड वीडियो नहीं है ठीक है कोई मेरे को इस कंपनी से कोई पैसा नहीं मिला है बट मैं इसका रिजल्ट यूज़ कर रहा हूं मुझे इसका रिजल्ट अच्छा लगा तो मुझे लगा कि मैं अपने साथ वाले जितने भी हमारे कारवसिंग वाले भाई हैं उनको मैं सजेस्ट करूँ अगर वो लेना चाते हैं और उनका अब हम इसको चालू कर लेंगे और यहां से एयर कंपास होके इस टैंक के अंदर आ चुकी है मेरा जो कंप्रेसर है वह आटो कट वाला है चितनी एयर उसको चाहिए होती हो ले लेता है बागी कट हो जाता है तो गाइस अब जो है मैं आपको इसका रिजल्ट दिखाता हूं ठीक है अभी जो कंप्रेसर में एयर है वह हमने कम एयर ले रिखी है तभी इसलिए रूख रूख के आ रहा है हम प्रेसर पूरा फुल खोला नहीं है तो अब यह देखी कि कंप्रेसर में भी इसका कितना जबरदस फॉर्म आ रहा है एक दम गाड़ी भर जाता है अगर हम इ पर संग नेश्ट ताइम जरूर आएगा ठीक है तो कुछ इन छोटी-छोटी चीजों से क्या होता है कस्टुमर खुस हो जाता है तो यही कुछ चीजे होती है तो यह देखेगा इसका फॉर्म ठीक है ठीक थाक था ऐसा भी नहीं बोलेंगे कि शैंपू की टककर का था तो अगर आपके वाद शैंपू ना मिले तो आप सर्फ से कर सकते हो तो यह है जो अभी आपको टैंक आएगा देखेगे इसमें मीटर भी लगावा है ठीक मीटर लगावा है वाल लगी पड़ी है और इसमें ओवर्फलो का भी सिस्टम है यहां से जो है लिक्विड वालेंगे से सेंटर से बीच में से तो आपको इस तरीके से इसको देख लीजीगा ठीक है और यह आपको 15,000 पर में पढ़ेगा और कोरियर चार्ज मेरे साब से वह एक्टर रहेगा जो भी रहेगा वह लोकेशन के साब से रहता है देकि अब यह जो है इसकी एक फॉर्मिंग टेस्ट से घूछ गया दया कि वह ड़ो है आपको एक कार्णी कर सके आपको वह वुर्मिंगangen कि वह क्वच के उड़।ार्धर ग्दिश्था से तरीक जड़। एंडन केन मेरे और क्पष रहेगा और के डहेगा झूर्मिंग है और कि और कि प equivत Sorry, No, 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 No. No, No, No. No. No, Nobu Pय? Egyptian